मैं दोस्तों मैं। सुमिदूरा आज की इस वीडियो में और हम बात काने वाला इस आभ अने आपने Redmi Note 7 And Note 7s में elkaar Ñ और जायागा तो मैं प्सी आपनीा कंटे सेवन होने करना है अलफ सर्फ हो कीपें और knob सबस्क्राइब करना तो चल यार बिन अब वाकत वाहें, वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसक्राइब करने अब क्या है क्या है मैं आपको बता देता हूं तो यहां पर देशेंगे में 11.0 पर 6.0 पर रहा हूं आपकी मर्जी आप किसी भी वर्जन पर तो आप इस्ट्रोल कर सकते हो आपके बाद सेवन ऐसे नोट सेवन ना दोनों में वार कर गया क्यों कि दोनों डिवाइस जो सेम है कुछ भी अं अनलोग तो अनलोग कैसे करना बूट लोडर के इसके पर मैंने वीडियो कुछ दिन पहले ही बनाई थी तिया वीडियो को लिंक डिस्किशन में जाके देखा हूं उपर आई बटन आ रहा होगा इधर की साइड उस पर क्लिक करके आप देख से तो यह वीडियो का लिंक इनेबल हो जाएगा बस आपको और कुछ निकना और हाँ आपको यह यूसपी डी इनेबल रेकना आपको एक बार चेक करना है अब अब को दिखाता हूं सो फैसे अब हम आचुके अपने कंपूर्टर के स्क्रीन पर अब मैं आपको उता तो आपको करना क्या डिस्किस में दो फाइल का लिंक दूंगा यान की जिफ फोल्डर का एक होगा ड्राइवार्स ड्राइवार्स को आपको एक्सटेट करने के बाए यहां आपको पता हींगे घ्राइवार्स बहुत जरू है तभी आपको डिफाइस में रिक रखरी स्टॉप ऊपाएगा तो फैसे बाद तो आपको रिकवरीय की कोई जरूति निर दुबार्ड इदमी नोट 7n7 s का टिया टूल जो कि भाई मैं ने खुद एडिट क्या तो इज मै आपको इस पर डबल टैप करना और यह कुछ इस तरह से ओपन हो जागा यहां पर आपको कुछ नहीं करना है अब आप यहां पर देशके तो हमरे डिवाइज है इसको आपको पावर ओफ कर देना और वोल्यूम डाउन और पावर बटन की दिवाए करना है जिसे कि आपको जो मेरा FASTBOOT MODE Open हो चुका है और सिंपली आपको जब कर देना आपने डेटे कावल से जो कि भाई आपके PC से चनेक्ट हो जुका है अब यहांपर आप देशे तो यहमारा कुछ इस्तर से आप इसको डिस्किनेक्ट करती जिए और यहांपर आपको करना कहें सबस्ते पहले वो रखते हैं जिससे कि हमारा जो दिवाइस दिवाइस में डाल के एक बार टीर आपी रिकवरी मोड में चला जाएगा बस यह काम दो Count,, कुछ नहीं काम होग है एक काम और que टेक है तो यहांपर आप देखेते हमें मैंने सिस्टम से यहां पर आप यहां पर लिखा वह यह रिकवरी इसको उठाकरा है अपने रेडमी नोट्ट सेवन यहां पर आजाएगा आपको सिंपली इसको इंटरेंच डाल लेना है कि है तो यह यह वाली आचुका और यह काम हो बाइब आपको कर लिए आपको आपको बैस आप कर ले जा कर ली जिए यानि आपके स्टोल हो चुकिया तो वह बस यह काम दा बाद चोटा शहाँ है आपने रेडमी नोट 7 ये नोट 7S में आप इसी मेथड से ट्यापी रिकवरी को स्टोल कर सकते हो कोई प्रोल्म नहीं होगी आपको और नहीं आपको अभी मैना सोट मेथड बतायाता है इतना लंबा मेथड भी आपको टाइप करनी क्योंको जरूतिनी बास एक क्लिक करना है और ट्य मेरे डिवाइस ओ चालू रख कोई प्रोल्म नहीं रहा उसके बाद मैं आपको एक और बार ट्यापी रिकवरी मोड में लेके दिखाऊंगा बाद में आप यह ना बोलो कि यार ट्यापी रिकवरी से ट्यापी रिकवरी को स्टोल करना मत भूलना जो कि मैंने आप इस दिख और मैंने इसको टूल को जो भी टूल बनाये मैं अगर आपको अच्छा लगता है उस तो यह रिकवरी को यूज करता हूं आप इसको यूज कर सकते हो और इसमें आपको बहुत सारे अलग अलग उप्संस मिल जाते अभी मैंने इसको वाइट किया हुआ यहां पर आपका ज ब्लैक में सही तरह से दिखाई नहीं देता है यहां पर यह ब्लैक तहम इन इसको यहां पर वाइट के हुआ आप तैंसर मतले ना आपको ब्लैक करना तो आपको वाइट कर लिना बाकी इसमें आप फॉंट बगारा बहुत सारी चीजे चेंज कर सकते हो जो भी आपको करना है और बाकी वीडियोज आने वाले इसकी कस्टम रोम से रिलेटेड तो प्लीज आचाहेंगो सब्सक्काइब कर लेना इसी तरह मैं रेड्मी नोट 7 और नोट 7S से रिलेटेड वीडियो लाता रहंगों हम मिलते इसकी नेक्स वीडियो में जब तक कर लें चैन जै बारत